अलो फ्रेंट स्वागत है आप सभी का हमारे यूटीब चैनल पर आज हम सिंगलर और पललर नाउन्स की बात करेंगे सिंगलर नाउन ओल्ली वन ओफ सम्थींग इस सैट टू बी सिंगलर जो नंबर में एक हो यह सिंगल चीज हो उसे हम सिंगलर नाउन बोलते हैं जैसे अन अम्रेला एक छाता एक कार एक कोटेज एजू एनर्स एमैन एन इगलू एक गैस पाइप एन ओस्ट्रिज पलल जो मोर दैन वन हो सम्थिंग जो एक से ज्यादा हो नहीं हम पललल बोलते हैं जस ऐड़ हम singular से अगर हमें पलल नाउन बनाना है तो एस को लगा देते हैं singular अरेजल पलल क्या हो जाएगा एरेजर्स टेबल टेबल्स पैन पैंस कार कार्स हिल हिल्स कैनल गैनल्स वेल्ट वेल्स आनिमल आनिमल्स वर्ड काल Articles or determiners are used to singular nouns A kennel, an ant, a bread, a heaven, an igloo, an orange The article N is used before noun that begins the vowel Hum Articles N का प्रयोग ऐसे वर्ड से पहले लगाते हैं जो वोवल से स्टार्ट होते हैं जैसे एन इंपोंट, एन आइस्क्रीम, एन अमेरिकन, एन ओक्तोपस, एन आउ The article A is used before the noun that begins with the other letter called consonant A article हम उनके सामने लगाते हैं जो वोवल से स्टार्ट होते हैं पर कुछ ऐसे भी वर्ड होते हैं जो ये रूल फोलो नहीं करते हैं जैसे A uniform, A unit, A user, not N बट A is used because the vowel U in the word is प्रोनाउंस like that word U अब देखें यहां पे जैसे N or N here, N honor, not A but N is used because the consonant H this word is not pronounced noun that end with S, double S, SH, X made by perler ES जिनके last में S है, SS है, SH है और X है उनका हम perler बनाने के लिए ES लगाएंगे बस बशस्ख याओ पौूच बाऊच बश्छ बशस्च बश्च बश्चे उिपस्छ ख बश्य इस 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 इसप्व स्ष इसक्राष उप्सेज इस करें स्फ friendly पहले वोवल्स होता है उनका पलर्स बनाने के लिए हम सिंपल उनमें एस एड कर देते हैं जैसे की की स्मंकी मंकी इस डोंट डोंकी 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 टोए टोएस बॉए बॉएस जोए जोएस यहां पर सबसे पहले जहां वाई है उससे पहले वोवल्स है इसलिए यहां पर सिर्फ एस लगा देंगे और यहां पर यहां पर यह दि कॉंसोनेंट था वहां पर हमने एस लगा दिया था अब देखिए डे ड नाउन है जो एप के साथ एंड करते हैं उनका परलर सम एप टू वी की जंगा चेंज कर देंगे और उसमें यह लगा देंगे जैसे लीव लास्ट में आ रहा है तो हम लीव बनातेंगे बीप बीफ नाइफ नाइफ बट समनाउन दैड एप मेर वाइप पलर सिंपली बाइड जैसे कुछ नाउन्स है जिनमें एस है एफ है लास्ट में उसके बाद सिर्फ एस लगाते हैं जैसे हैंकरचीप हैंकरचीप पफ पफ रूफ रूफ रूप समनाउन दैट एंड विद एप कैन भी मेर परलर सिंटू वेस काफ काल्प और कैल्प दोनों सेमी है थोड़ा सा क्या जाता है यहां पर कि हम दो तरह से लगा सकते हैं यहां ऐसे लाइफ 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 ऐस लगा दिया और लाइफ ड्राफ होद्राफ्स कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो a family अंटा पे इन्ट होते हैं उनका पनाने के लिए लगाते हैं उसंए उसमें एस एड कर देते जूज बट अधर नाउं देट एंड और मेड परलर बाइड एस टोमेटो टोमेटो पोटेटो पोटेटो जीरो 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 कुछ हम चेंज होते हैं परलर यहां पे कया डिफ्रेंस है यहां पे ए था, यहां पे ए आ गया, वूमेग YE आ के चंगा, चाइल द ठील्ड्ल्स , फूट फूट, फिडिरle लेंग अन बूर्लर बाइड धन कया, तोलन ढसर पमग, जीरो जीरो पतित सिएस, परलु और मॉंप क्या जीरो क्या वदक रे ocean you can use a pair of with these parlors noun for example a pair of trouser a pair of chopstick a pair of glasses a pair of shoes a pair of scissors a pair of gloves some nouns are always parlors kush nouns hamesha parlors so tense a trouser shorts jeans pants tights pajama glasses spectacles goggles scissor binocular piler some nouns are usually parlors shoes sandals chopstick gloves sleepers clocks boots socks some nouns have both the form kush nouns ki both the form same rati hai change nahi ho ta sip sip dear dear fish fish aircraft aircraft आशे करते हैं आपको समझ आएगा और अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक किजी सेर किजी सब्सक्राइब भीज़े धन्यवाद